हेलो दोस्तों, welcome to my new video. दोस्तों आज की इस वीडियो में बात करेंगे कि हमारा जो पेट की left side ऊपर की तरफ दर्द क्यों होता है, यानी कि जो हमने फिगर में बताया है कि इस तरफ हमारा जो पेट दर्द होता है वहाँ पर पेट दर्द क्यों होता है, उसके कौन-कौन से कारण होते हैं, वो हम इस वीडियो में बात करते हैं। तो चलिए दोस्तों इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों जैसे कि हमने आगे बात करी कि हमारे जो पेट के ऊपर की तरफ यानी कि left side पेट के ऊपर की तरफ दर्द क्यों होता है उसके बारे में हम जानना जानने वाले हैं। लेकिन इससे पहले आपको यह जानना होगा कि हमारे जो छाती होती है यानी कि चेस्ट और एब्डोमेन में डिफ्रेंशिएट कैसे हम कर सकते हैं। ओके, तो हमारी जो छाती होती है और पेट को डिफ्रेंशिएट कैसे करते हैं। तो दोस्तों जैसे कि हमारी जो छाती होती है तो उस छाती में हमारी यानी कि हमारे जो चेस्ट में दो लंग्स और एक हार्ट होता है उस ओके, और जो लंग्स होते हैं उसके नीचे हमारा डायफ्राम होता है और डायफ्राम के नीचे से हमारा जो सभी एब्डोमेन के ऑर्गन्स होते हैं वो सब यहाँ पर आए हुए होते हैं। तो जो हमारा डायफ्राम होता है, डायफ्राम के ऊपर के वाले हिस्से को हम कहते हैं चेस्ट और नीचे वाले हिस्से को हम कहेंगे एब्डोमेन। ओके, तो एब्डोमेन जो होता है हमारे एब्डोमेन मेनली चार टाइप में डिवाइडेड किया जाता है, right upper quadrant, right lower quadrant, left upper quadrant और लेफ्ट लोअर क्वाड्रेंट। ओके, तो इसमें ये चार जो डिवाइडेड भाग किए जाते हैं उसको मेनली जो हमारे पेट के ऑर्गन्स होते हैं उसकी लोकेशन को समझने के लिए मेनली इसको डिवाइडेड किया जाता है। तो इससे पहले लेफ्ट लोअर क्वाड्रेंट और राइट लोअर क्वाड्रेंट में पेट दर्द के कारण कौन-कौन से होते हैं इसके ऊपर हमने एक अलग से वीडियो बनाया हुआ है। मैं उसकी लिंक आई बटन में और डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूं, अगर आप वो दोनों वीडियो देखना चाहते हैं तो वहां पर जाके देख सकते हैं। तो इस वीडियो में सिर्फ और सिर्फ लेफ्ट अपर क्वाड्रेंट में पेट दर्द के कारण कौन-कौन से होते हैं इसके बारे में बात की है। तो दोस्तों ले, लेफ्ट अपर क्वाड्रेंट के बारे में पेट दर्द के क्यों होते हैं उसको बारे में जानने से पहले आपको यह जानना होगा कि लेफ्ट अपर क्वाड्रेंट में कौन-कौन से हमारी बॉडी के ऑर्गन आए हुए होते हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं लेफ्ट अपर क्वाड्रेंट में सबसे पहले जो लीवर होता है उसका जो लेफ्ट वाला पार्ट होता है वो यहाँ पर होता है। इसके बाद आता है left adrenal gland. Okay, left adrenal gland कहाँ पर होती है? हमारी जो लेफ्ट किडनी होगी उसके ऊपर हमारी लेफ्ट एड्रिनल ग्लैंड होगी। तो इसकी वजह से क्या होता है कि हमारी लेफ्ट किडनी भी इस वाले हिस्से में आई होती है। इसके बाद होता है स्टमक। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो एक स्टमक होता है उसका पूरा उस जो स्टमक होता है वो हमारे अपर लेफ्ट क्वाड्रेंट में यहाँ पर होता है। इसके बाद होता है यहाँ पर डिओडिनम शुरू होगा और डिओडिनम, डिओडिनम की जो डिओडिनम होता है वहाँ से क्या होता है हमारा जो पेंक्रियास होगा, यहाँ पर हमारा पेंक्रियास ऑर्गन यहाँ पर होगा। ओके, तो यहाँ पर क्या होगा हमारा जो पेंक्रियास भी यहाँ पर होगा और साथ ही साथ हमारा जो ट्रांसवर्स कोलन होगा यानी कि बड़ी आंत होगी उसके कुछ पार्ट्स होंगे और इसके साथ साथ कुछ स्मॉल इंटेस्टाइन के भी पार्ट्स यहाँ पर होंगे। तो ये थी हमारे जो लेफ्ट अपर क्वाड्रेंट है वहाँ पर कौन कौन से ऑर्गन होते हैं। तो यहाँ पर लेफ्ट अपर क्वाड्रेंट में ये सब ऑर्गन्स यहाँ पर आए हुए होते हैं और जब भी इस ऑर्गन्स में कुछ भी खराबी आती है या फिर कुछ भी डिजीज़ होगा तो उस डिजीज़ की वजह से हमें यह पेन यानी कि लेफ्ट अपर क्वाड्रेंट में पेन देखने को मिलता है। तो दोस्तों चलिए इन डिजीज़ के बारे में हम बात करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहला जो डिजीज़ होता है वो हमारे स्टमक में होता है। जैसे कि हमने बात करी कि स्टमक होता है वो लेफ्ट अपर क्वाड्रेंट में यहाँ पर आया हुआ होता है। तो स्टमक में सबसे पहला होता है गैस। ओके, तो जब भी हमारे शरीर में यानी कि हमारे जो स्टमक में गैस ज़्यादा बढ़ जाती है तो इसकी वजह से भी हमें पेट दर्द हो, होता है। ओके, तो इसके गैस होने के कौन कौन से कारण होते हैं? तो सबसे पहले होता है not properly digest food. Okay, तो जब भी हम स्टार्ची फूड खाते हैं या फिर कुछ भी टाइप का फूड हम हमारे शरीर में लेते हैं तो वो हमारे यहाँ पर स्टमक में आता है। ओके, स्टमक में कुछ कई तरह के एंजाइम की मदद से वो खाना पचता है, लेकिन कई कारणों की वजह से वो एंजाइम सिक्रेशन हो ना होने के कारणों की वजह से क्या होता है कि जो फूड होता है वो प्रॉपर तरीके से डाइजेस्ट नहीं होता है और इसकी वजह से क्या होता है हमारे पेट में गैस परफॉर्म होती है, गैस प्रोड्यूस होती है। ओके, तो गैस प्रोड्यूस होने की वजह से क्या होगा, वो गैस सीधा हमारे जो स्टमक के फंडस वाले एरिया होते हैं यानी कि ये वाला जो एरिया होता है वहाँ पर वो गैस जमा होती है और इसकी वजह से हमें क्या होता है, हमें पेट दर्द देखने को मिलता है। तो यहाँ पर हम बात करते हैं गैस के और कौन कौन से सिम्टम्स होते हैं। तो गैस में क्या होता है, पेनफुल क्रैम्प्स देखने को मिलेगा। ओके, इसके साथ हमें ज़्यादा गैस पास देखने को मिलेगी और इसके साथ साथ हमें एब्डोमिनल ब्लोटिंग भी देखने को मिल सकती है। तो ये था पूरा गैस जिसके जिसकी वजह से हमें पेट दर्द हो सकता है। दोस्तों अब हम बात करते हैं दूसरे डिजीज़ के बारे में जो कि स्टमक में ही होता है। तो ये दूसरे डिजीज़ का नाम होता है heart burn. Okay, heart burn क्या होता है, क्योंकि हार्ट बर्न का मतलब क्या होता है कि जब भी देखिए यहाँ पर हमारा स्टमक हो गया। ओके, जो स्टमक में क्या होता है कि हमारा जो फूड होता है उसको डाइजेस्ट करने के लिए हमारा जो स्टमक होता है वो एच सी एल का सिक्रेशन करता है। ओके, जिसकी वजह से क्या होता है हमारा जो फूड होता है छोटे छोटे पार्टिकल में क्या होता है वो ब्रेक डाउन होता है और इसकी वजह से डाइजेस्ट होता है। तो जब भी एच सी एल होगा वो एच सी एल हमारे स्टमक में से ऊपर आकर जब भी हमारे स्टमक में से ऊपर आके इसोफेगस में जाता है जो एच सी एल होता है वो, तो एच सी एल की वजह से क्या होता है हमारे जो इसोफेगस होती है वहाँ पर क्या होता है वो जलन प्रोड्यूस करता है, वहाँ पर क्या होता है अल्सर फॉर्म प्रोड्यूस करता है। तो इसकी वजह से क्या होता है कि हमारे इसोफेगस की वजह से क्या होता है हमारे हार्ट में, ओके, हमारे हार्ट यानी कि हमारे जो चेस्ट वाला हिस्सा होता है वहाँ पर बर्निंग प्रोड्यूस होता है। ओके, तो ये इसको हम कहेंगे हार्ट बर्न, जो कि क्या होता है कि एसिड रिफ्लक्स की वजह से होता है। ओके, तो इसके कौन कौन से कॉजेज होते हैं, जैसे हमने बात करी कि acid come up in oesophagus. अब हम जो हार्ट बर्न होते हैं उसके कौन कौन से सिम्टम्स होते हैं उसके बारे में बात करते हैं। तो क्या होगा, हमारे सीवियर और शार्प चेस्ट पेन हमें देखने को मिलेगी, क्योंकि क्या होता है कि जो हमारे इसोफेगस होती है वो हमारे चेस्ट वाले एरिया में यहाँ पर आई हुई होती है। ओके, उसके साथ साथ हमें चेस्ट में डिस्कम्फर्ट भी देखने को मिलेगी। तो दोस्तों इसकी वजह से भी हमें पेट दर्द हो सकता है। तो जो तीसरा जो कॉजेज है वो होता है आईबीडी या फिर आईबीएस। आईबीडी यानी कि इंफ्लेमेटरी बाउल डिजीज़ और आईबीएस यानी कि इरिटेबल बाउल सिंड्रोम। ये जो इरिटेबल बाउल सिंड्रोम होता है उसके कॉजेज को कोई अननोन कॉजेज होते हैं, लेकिन वो क्या उसका जो कॉजेज़ होते हैं वो तो अननोन होते हैं, लेकिन उसकी जो इफेक्ट होती है, उसके जो सिम्टम्स होते हैं वो कई तरह के सिम्टम्स हमें देखने को मिलते हैं। और जो आईबीएस होते हैं उसको डायग्नोसिस में भी कुछ नहीं हो सकता है। ओके, तो इसमें मेजरली क्या होता है, जो हमारे डाइजेस्टिव सिस्टम के जो हार्मोन्स होते हैं या फिर एंजाइम होते हैं उस एंजाइम में कुछ गड़बड़ी देखने को मिलती है। इसकी वजह से हमारी जो पूरी डाइजेस्टिव सिस्टम होती है वहाँ पर इफेक्ट देखने को मिलती है।
इसोफेगस से या फिर स्टमक से लेकर इंटेस्टाइन तक। और जो आईबीडी होता है, इन्फ्लेमेटरी बाउल डिजीज़ होते हैं, उसमें दो टाइप के डिजीज़ होते हैं। एक होता है क्रॉन्स डिजीज़ और दूसरा होता है अल्सरेटिव कोलाइटिस। जो अल्सरेटिव कोलाइटिस होता है वो मेनली क्या होता है, जो हमारी बड़ी आंत यानी कि जो लार्ज इंटेस्टाइन होता है वहाँ पर अल्सर प्रोड्यूस करता है। और जो क्रॉन्स डिजीज़ होते हैं वो हमारे स्मॉल या फिर लार्ज इंटेस्टाइन दोनों में कहीं पर भी हमें अल्सर प्रोड्यूस करता है। तो ये हो गया आईबीडी, यानी कि हमारे जो पूरी इंटेस्टाइन होता है उस इंटेस्टाइन में इन्फ्लेमेशन प्रोड्यूस करने का काम करता है। तो इसकी वजह से क्या होता है, हमारे जो जो आईबीएस होता है, आईबीएस यानी कि इरिटेबल बाउल सिंड्रोम होता है, तो जो उस सिंड्रोम में क्या होता है, वो स्टमक्स में या फिर स्टमक या फिर इंटेस्टाइन होता है वहाँ पर इफेक्ट करता है और उसमें क्या लार्ज नंबर ऑफ सिम्टम्स हमें देखने को मिलते हैं, जैसे कि डायरिया हो गया, कॉन्स्टिपेशन हो गया, यहाँ पर अल्सर प्रोड्यूस हो रहा है तो जिसकी वजह से जो हमारा स्टूल होता है वहाँ पर भी हमें ब्लड देखने को मिलेगा, वेट लॉस देखने को मिलेगी, थकान देखने को मिलेगी, इसके साथ साथ हमें फीवर भी देखने को मिल सकता है। तो ये था आईबीडी और आईबीएस, जिसकी वजह से भी हमें स्टमक में भी एब्डोमिनल पेन या फिर हमें upper left left upper quadrant में पेन देखने को मिल सकता है। दोस्तों अब तक हमने बात करी थी स्टमक से या फिर डाइजेस्टिव सिस्टम से रिलेटेड जो डिजीज़ थे उसके बारे में। अब हम बात करते हैं जो किडनी यानी कि यूरिनरी सिस्टम होती है उसके कौन-कौन से डिजीज़ होते हैं इसके बारे में हम बात करते हैं। तो जो लेफ्ट अपर क्वाड्रेंट हो, जैसा कि हमने आगे बात करी कि लेफ्ट अपर क्वाड्रेंट में लेफ्ट किडनी आई हुई होती है। ओके, तो किडनी में कौन-कौन से डिजीज़ होते हैं, जैसे कि सबसे पहला हो गया किडनी स्टोन। अगर किडनी में स्टोन्स है तो हमें क्या होगा, हमें लेफ्ट अपर क्वाड्रेंट में पेन देखने को मिलेगा। तो किडनी स्टोन क्या होता है, अ स्मॉल हार्ड डिपॉजिट होता है हमारी किडनी में। ओके, तो इसके कौन-कौन से कारण होते हैं किडनी स्टोन फॉर्म होने के। ओके, तो सबसे पहला हो गया kidney stone made up of calcium और यूरिक एसिड। देखिए हमारे जो ब्लड होते हैं उसका जो ब्लड का प्यूरिफिकेशन का काम हमारी किडनी करती है। ओके, तो जब भी हमारे ब्लड में यूरिक एसिड या फिर जो कैल्शियम होगा तो उसका जो एक्स्ट्रा होगा उसका फिल्टर करके जो हमारी बॉडी से बाहर निकालने का काम किडनी करती है। ओके, तो जब भी हम वाटर इनटेक कम करते हैं या फिर कम पानी लेते हैं तो इसकी वजह से क्या होगा, वहाँ पर किडनी में फ्लो कम होगा। तो इसकी वजह से जो ये डेब्रिस होती है, जो कचरा होता है कैल्शियम या फिर यूरिक एसिड का, वो हमारी किडनीज में यहाँ पर जमा हो जाता है। ओके, और जमा होने की वजह से क्या होता है, वहाँ पर इस तरह के स्टोन हमें देखने को मिलते हैं। और अब हम देखते हैं कि किडनी स्टोन के और कौन-कौन से सिम्टम्स हो सकते हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि सीवियर और शार्प हमारे बैक पेन देखने को मिलेगा। इसके साथ साथ हमें देखने को मिलेगा नोजिया, वोमिटिंग और ब्लड, हमारी जो यूरिन होती है वहाँ पर भी ब्लड देखने को मिलते हैं। अगर ऐसे सिम्टम्स आप में है तो आपको किडनी स्टोन हो सकता है। दोस्तों अब हम बात करते हैं पेंक्रियाटाइटिस के बारे में। जैसे कि हमने आगे बात करी थी कि जो हमारा ड्यूओडेनम होता है वहाँ से हमारा पेंक्रियाज निकलता है और पेंक्रियाज का मेजरली हिस्सा जो होता है वो हमारे अपर एब्डो अपर लेफ्ट एब्डोमेन में यहाँ पर आया हुआ होता है। तो इसकी वजह से भी हमें जब भी पेंक्रियाटाइटिस यानी कि पेंक्रियाज में इन्फ्लेमेशन प्रोड्यूस होती है तब भी हमें अपर लेफ्ट क्वाड्रेंट में पेन देखने को मिलता है। कौन कौन से ऐसे सिम्टम्स होते हैं पेंक्रियाटाइटिस के, इसके बारे में हम जानते हैं। तो pain in abdomen in back, क्योंकि जो पेंक्रियाज वाला जो हिस्सा होता है वो भी बैक की तरफ आया हुआ है, तो इसकी वजह से हमें बैक पेन देखने को मिलेगा। इसके साथ साथ इंडाइजेशन देखने को मिलेगा, क्योंकि यहाँ पर क्या होगा, जब भी पेंक्रियाटाइटिस होंगे तो पेंक्रियाज के दो मेन फंक्शन होते हैं, एक्सोक्राइन और एंडोक्राइन। तो एक्सोक्राइन में क्या होता है, वो जो डाइजेस्टिव एंजाइम होते हैं वहाँ पर उसका सिक्रेशन करता है, और एंडोक्राइन होता है उसका, उसके अंदर जो इंसुलिन और ग्लूकागोन का सिक्रेशन पेंक्रियाज करता है। ओके, तो जब भी क्या होता है वो पेंक्रियाटाइटिस हमें देखने को मिलता है, तो इसकी वजह से क्या होगा, एक्सोक्राइन जो फंक्शन होता है उस वहाँ पर क्या होगा, जो डाइजेस्टिव एंजाइम होता है उसका सिक्रेशन कम होगा, तो इसकी वजह से हमें इंडाइजेशन देखने को मिलेगा। इसके साथ साथ नोजिया, वोमिटिंग और, और हमारा जो इंक्रीज हमारा हार्ट रेट होगा वो भी इंक्रीज देखने को मिलेगा। तो दोस्तों ये था पेंक्रियाटाइटिस, जिसकी वजह से भी हमें अपर लेफ्ट क्वाड्रेंट में पेन देखने को मिल सकता है। तो दोस्तों ये था वीडियो कि हमारे जो पेट के इस वाले हिस्से में पेट दर्द क्यों होता है, इसके बाद कौन-कौन से कारण होते हैं, इसके बारे में हमने बात की। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक करना और आगे ऐसे मेडिकल नॉलेज से रिलेटेड VIDEOS देखने के लिए इस चैनल को SUBSCRIBE करना। Thank you.